नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। धाकड़ वकील दुष्यंत दवे ने CJI डीवाई चंद्रचूड़ के नाम एक खुली चिट्ठी लिखी है और इस चिट्ठी के साथ ही सुप्रीम कोर्ट में हो रहे खेल से पर्दा भी हट गया है। साथ ही साथ CJI डीवाई चंद्रचूड़ के नेतृत्व पर भी यहां गंभीर सवाल खड़े कर दिए। दुष्यंत दवे ने तो CJI चंद्रचूड़ से यहां तक कह दिया कि जब आपकी नियुक्ति हुई थी CJI के तौर पर तो इस देश की जनता को आपसे बड़ी उम्मीदें थी, लेकिन अब सब निराश महसूस भी करने लगे हैं। दरअसल दुष्यंत दवे ने खुली चिट्ठी में CJI डीवाई चंद्रचूड़ पर अपना गुस्सा भी खूब निकाला है, क्योंकि देश भर की अदालतों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक में जो भी चीजें घटित हो रही हैं वो senior advocate Dushyant Dave को नागवार गुजर रही हैं। उन्होंने जो जो बातें कही हैं आज हम वही आपके सामने रखने जा रहे हैं। आप जानते हैं कि कैसे सुप्रीम कोर्ट में मामले अटकाए जाते हैं, किसी भी गंभीर केस में ठोस फैसले तक नहीं आ पाते। इसके पीछे की वजह क्या है? दुष्यंत दवे के इस चिट्ठी से सारे राज खुल जाएंगे। आप अपने स्क्रीन पर यह चिट्ठी देखिए। ये सात पन्नों की चिट्ठी CJI डीवाई चंद्रचूड़ के नाम पर सीधे तौर पर दुष्यंत दवे ने लिख डाली है और इस चिट्ठी में यहां तक कहा गया है कि आपसे तो बड़ी उम्मीद थी CJI साहब, जब आपका अपॉइंटमेंट हुआ था तो देश की जनता को बहुत उम्मीद थी, आप आए हैं तो सब ठीक कर देंगे, लेकिन ऐसा हुआ क्या? आप हमारे दर्शक हैं, लगातार आप भी इस मामले में हैरान हैं, निराश हैं, कहते हैं कि अब उम्मीद करना ही बेमानी है। लेकिन इस बार जब दुष्यंत दवे ने मोर्चा खोला है तो थोड़ी सी उम्मीद जरूर बचा कर रखिएगा। चलिए इस खबर में क्या है, कैसे इसकी शुरुआत करें, तो उस उम्मीद की किरण से ही शुरुआत करते हैं, फिर पूरे मैटर को हम समझाएंगे। दुष्यंत दवे ने पत्र में लिखा, आपकी नियुक्ति पर नागरिकों के मन में मजबूत उम्मीदें पैदा हुई थी कि आपके नेतृत्व में सुप्रीम कोर्ट अधिक ऊंचाइयों तक पहुंचेगा, जिसकी ओर मार्च पहले कुछ समय के लिए रुका हुआ था। पिछले कुछ वर्षों में न्याय वितरण पर इस तरह की अनियमितताओं के कारण लगे घाव अभी तक ठीक नहीं हुए हैं। CJI साहब कुछ कीजिए। यहां पर दवे का कहना है कि उन्हें खुला पत्र लिखने के लिए मजबूर होना पड़ा, क्योंकि इस शिकायत को उठाने के लिए चीफ जस्टिस से व्यक्तिगत रूप से मिलने के प्रयास व्यर्थ रहे हैं। पत्र में कहा गया है कि कई वकीलों की ओर से एक सीनियर वकील द्वारा महीनों पहले नियुक्ति मांगे जाने के बावजूद वे इस मुद्दे को संबोधित करने के लिए CJI से नहीं मिल पाए हैं।
तो देखा आपने, दुष्यंत दवे किन किन गंभीर मुद्दों को उठाना चाहते हैं। उनका इस पत्र में साफ तौर पर लिखना यह था, संवैधानिक व्यवस्था से जुड़े केस, लोकतंत्र से जुड़े केस, सेंसिटिव मामले, ऐसे तमाम मुद्दों पर सुप्रीम कोर्ट में कुछ ना कुछ तो खेल चल रहा है। इन मौके पर बेंच बदल दी जाती है, जज इधर से उधर कर दिए जाते हैं और कई दफे तो ऐसा हुआ है कि जिस सीनियर जज के पास मामला होता है उनसे वापस लेकर किसी जूनियर जज को भी केस सौंप दिया जाता है। इन तमाम मुद्दों पर दुष्यंत दवे ने घोर आपत्ति जाहिर की है। यहां तक कि जस्टिस संजय किशन कौल, जो खुद रिटायर होने वाले हैं, उन्होंने भी ऐसे ही एक केस पर आपत्ति जाहिर की थी। खैर, आइए बार एंड बेंच की रिपोर्ट देखते हैं। यहां पर दुष्यंत दवे की बातों को बारीकी से बताया गया है कि उस पत्र में और क्या कुछ कहा गया है। हेडलाइन में है, दुष्यंत दवे ने सुप्रीम कोर्ट में संवेदनशील मामलों में बेंच बदलने पर आपत्ति जताई, CJI डीवाई चंद्रचूड़ को लिखा पत्र। और पत्र में अब उन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर गौर कीजिएगा कि मुख्य न्यायाधीश को संबोधित खुले पत्र में दवे ने दावा किया कि कुछ पीठों द्वारा सुने जा रहे कई मामलों को उच्चतम न्यायालय के नियमों और handbook on practice and procedure का उल्लंघन करते हुए अन्य पीठों के समक्ष सूचीबद्ध कर दिया गया है। पत्र में कहा गया है कि मैंने व्यक्तिगत रूप से कई ऐसे मामलों को देखा है जो पहली बार सूचीबद्ध होने पर विभिन्न माननीय पीठों के समक्ष सूचीबद्ध थे और या जिनमें नोटिस जारी किया गया था, उन्हें उन माननीय पीठों से हटाकर अन्य माननीय पीठों के समक्ष सूचीबद्ध किया गया था। पहला कोरम उपलब्ध होने के बावजूद मामलों को माननीय पीठ के समक्ष सूचीबद्ध किया जा रहा है, जिसकी अध्यक्षता दूसरा कोरम करता है। कोर्ट नंबर दो, चार, छह, सात के समक्ष सूचीबद्ध मामलों को अन्य माननीय पीठों के समक्ष स्थानांतरित कर दिया गया है और नियमों, प्रैक्टिस और कार्यालय प्रक्रिया पर हैंडबुक के ऊपर उल्लिखित और स्थापित प्रैक्टिस और कन्वेंशन की स्पष्ट अवहेलना की गई है। और इसमें इस वजह से इन्हें ज्यादा चिंता हुई क्योंकि कई मामले इतने संवेदनशील हैं, देश हित से जुड़े होते हैं, लोकतांत्रिक मूल्यों से जुड़े होते हैं, संवैधानिक व्यवस्था से जुड़े होते हैं। ऐसे केस पर भी सुप्रीम कोर्ट में फाइल फाइल खेला जाता है, इस जज से उठाकर उस जज के पास, वहां से फाइल उठाकर इस जज के पास। अभी तो आप देखें ना, पीएमएलए केस की सुनवाई फाइनल होने वाली थी, लेकिन अचानक से पीठ ही भंग कर दी गई। अब CJI डीवाई चंद्रचूड़ तय करेंगे कि नई पीठ कौन सी होगी। कई ऐसे मामले हैं, चाहे आप पुराने पुराने केस उठाकर देख लें, हर मामला या तो अटकता रहा या फिर कड़ी टिप्पणी के बाद फैसला एकदम उम्मीद के विपरीत आ चुका होता है।
और कई में तो फैसले आए ही नहीं हैं, फैसले अटका दिए जाते हैं। इसी को लेकर दुष्यंत दवे कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट चला कौन रहा है, ये CJI डीवाई चंद्रचूड़ की जिम्मेदारी है या फिर किसकी जिम्मेदारी है, इसका जवाब देना पड़ेगा। उन्होंने लिखा है, दवे ने कहा कि इस तरह स्थानांतरित किए गए मामलों में मानवाधिकार, संवैधानिक संस्थानों के कामकाज, लोकतंत्र, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और आदि के प्रश्न शामिल हैं। उन्होंने कहा कि दिलचस्प बात यह है कि ऐसा करने में पहले कोरम की वरिष्ठता को भी नजरअंदाज किया जा रहा है। दुष्यंत दवे रुके ही नहीं, उन्होंने तो सीधे तौर पर जब कह दिया कि देश को आपसे बड़ी उम्मीदें थी, लेकिन यहां पर आपके नजरों के सामने सब कुछ हो रहा है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट चला कौन रहा है। यहाँ लिखा हुआ है कि पत्र में कहा गया है, हमारा ध्यान बार के सम्मानित सहयोगियों, वरिष्ठों और एडवोकेट्स ऑन रिकॉर्ड एओआर द्वारा उन विभिन्न मामलों के बारे में भी आकर्षित किया गया है कि जिनमें वे कई मौकों पर पहली बार पेश हुए हैं। बाद में मामलों को विभिन्न पीठों के समक्ष सूचीबद्ध किया गया है। दवे ने कहा, मेरे लिए इन मामलों को गिनाना उचित नहीं होगा क्योंकि उनमें से कई लंबित हैं। इसमें दुष्यंत दवे ने उस प्रैक्टिस हैंडबुक के नियम कानूनों को समझाते हुए CJI डीवाई चंद्रचूड़ को बातें याद दिलाई है कि आपके पास असाधारण शक्ति है, लेकिन इस शक्ति का उपयोग होना चाहिए, वो भी तब जब सब कुछ गलत हो रहा हो। बार एंड बेंच ने जानकारी दी है कि दुष्यंत दवे ने अपने पत्र में कोर्ट प्रोसीजर के नियम प्रावधानों को समझाते हुए CJI चंद्रचूड़ से कहा है कि हालांकि CJI केवल परंपरा के अनुसार शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं और यदि रोस्टर के अनुसार कोरम उपलब्ध है तो प्रधान न्यायाधीश उपलब्ध कोरम के समक्ष किसी भी मामले को ले जाने और इसे दूसरे के समक्ष रखने की शक्ति का उपयोग नहीं कर सकते हैं। आगे कहा गया है पत्र में ही कि हमें इसमें कोई संदेह नहीं है कि मास्टर ऑफ रोस्टर के रूप में आपने ऊपर उल्लिखित नोट थ्री के तहत शक्ति का उपयोग नहीं किया है, क्योंकि इस संबंध में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। गंभीर आरोप, गंभीर टिप्पणी CJI डीवाई चंद्रचूड़ पर दुष्यंत दवे ने कर दी है। उन्होंने कहा है कि इस तरह की प्रथा संस्थान के लिए अच्छा नहीं है और इसलिए सुधारात्मक कदम उठाए जाने चाहिए। यह घटनाक्रम ऐसे समय में सामने आया है जब वरिष्ठ अधिवक्ता ने खुली अदालत में टिप्पणी भी की थी कि न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस की अध्यक्षता वाली पीठ द्वारा पहले सुने गए मामलों को गलत तरीके से न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी की अध्यक्षता वाली पीठ को स्थानांतरित कर दिया गया है, जो न्यायमूर्ति बोस से जूनियर हैं। इतना ही नहीं, केंद्र सरकार का भी जिक्र इसमें दिखाई पड़ता है। इस पत्र में कहा गया है कि इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम द्वारा अनुशंसित न्यायाधीशों की नियुक्ति को अधिसूचित करने में केंद्र सरकार द्वारा देरी से संबंधित मामले को न्यायमूर्ति संजय किशन कौल की पीठ से हटा दिया गया था, जो मामले की सुनवाई कर रही थी। जस्टिस कौल खुद इससे खुश नहीं थे। वो भी इस सुप्रीम कोर्ट में बैठे तो हैं, लेकिन कौन क्या तय कर रहा है यह उनके भी समझ से परे हो चला है।
इस वजह से वो नाखुश नजर आ रहे थे। यहाँ कहा भी गया है, हालांकि उन्होंने संकेत दिया कि CJI को नाम हटाए जाने के बारे में पता हो सकता है और सुझाव दिया कि कुछ मामलों को अनकहा छोड़ देना बेहतर है। तो देखा आपने, सुप्रीम कोर्ट में इतने बड़े मामले, गंभीर मामले पेंडिंग रहते हैं, इन सब के बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट तय समय पर कोई ठोस फैसला लेकर सामने नहीं आ पाता है तो देश की जनता उनसे निराश हो जाती है। और इन सब के पीछे सुप्रीम कोर्ट के भीतर ही बड़ा अंतर्द्वंद्व चल रहा है, जिसे एक चिट्ठी के जरिए senior advocate Dushyant dave ने सामने रख दिया है। अब तय कीजिएगा, वाकई में क्या CJI चंद्रचूड़ इस अदालत का नेतृत्व एकदम सही दिशा में कर रहे हैं या फिर उनसे भी बहुत कुछ छिपा लिया जाता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।